Hello friends, welcome you all on Board Exam Warriors. So friends, हाजिर हूँ मैं आपके सामने एक नई वीडियो लेकर जो है KVS TGT PGT and PRT की पेडागॉजी से रिलेटेड। जी हाँ फ्रेंड्स, यूथ कंपटीशन टाइम्स के जो पीवाईक्यूज़ हैं हम इस वीडियो में उसी पर चर्चा कर रहे हैं। और फ्रेंड्स 40 मार्क्स की पेडागॉजी आपके एग्ज़ाम्स में आनी है, तो प्लीज़ बहुत ही शांति से वीडियो को देखिएगा और लास्ट तक वीडियो में ज़रूर बने रहिएगा। So this is my channel Board Exam Warriors. To like, share and subscribe my channel for such useful and informative videos. Friends, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम आने तक ये वीडियो ऐसे ही चलने वाला है और आपकी रोज़ पीवाईक्यूज़ का जो आपको प्रैक्टिस करनी है वो ऐसे ही कंटिन्यू रहेगा, क्योंकि आपको भी पता होगा कि पेडागॉजी विदाउट प्रैक्टिस नहीं होती है। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए आगे बढ़ते हैं। इसका फर्स्ट पार्ट आपके पास कल पहुंच ही चुका है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कल आपको 15 क्वेश्चन तक मैंने करा दिया था, आज क्वेश्चन नंबर 16। निम्न में से कौन सबसे व्यापक है? तो ऑप्शन ए उद्देश्य, बी लक्ष्य, सी विशिष्ट उद्देश्य एंड डी इज अनुदेशन उद्देश्य। तो सबसे ज़्यादा व्यापक या ब्रॉड क्या होता है? हमारा टारगेट। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, सीखने के उद्देश्यों के सर्वोच्च पायदान पर है। Answer is C, that is मूल्यांकन। ठीक है, इवैल्यूएशन ही सबसे अपर मोस्ट पॉइंट पर रखा गया है, आपको पता होगा। नेक्स्ट ब्लूम्स की जो थ्योरी थी उसमें। नेक्स्ट बी एस ब्लूम के शैक्षिक उद्देश्यों के वर्गीकरण में निम्न में से कौन ज्ञान क्षेत्र नहीं है? आंसर इज डी। जी हाँ, ब्लूम्स के तीन भाग थे, तीन भागों में वर्गीकृत किया है ब्लूम्स ने शैक्षणिक उद्देश्यों को। फर्स्ट इज ज्ञानात्मक क्षेत्र, सेकंड इज भावात्मक क्षेत्र एंड थ्री इज मनोगत्यात्मक क्षेत्र। ओके, तो बाकी तीन तो इसमें है, बट ये D option is right over here. Next question number 19, एक प्रभावी शिक्षण प्रक्रिया का निम्न में से किससे न्यूनतम संबंध होना चाहिए? तो जी हाँ फ्रेंड्स, आपको पता होगा टीचिंग का सबसे पहला, सबसे पहली जो प्रायोरिटी होती है वो ये होती है कि बच्चा रटे नहीं। ओके, तो चलिए आंसर चेक कर लेते हैं। Answer is A. Okay, next question number 20 friends, video में लास्ट तक बने रहना है ताकि समथिंग 39 के अप्रॉक्स इसमें क्वेश्चन है तो आपकी उसकी प्रैक्टिस हो पाएगी। चलिए, ये भी के वी एस का पी आर टी का क्वेश्चन है। आम अर्थ में शिक्षण अभिक्षमता का अभिप्राय है। ऑप्शन ए शिक्षा देने के तीव्र इच्छा, बी शिक्षण के प्रति समर्पण, सी शिक्षा देने की क्षमता रखना एंड डी उपयुक्त सभी। तो जी हाँ, आंसर इज डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, शिक्षा के मुख्य उद्देश्य होता है व्यक्ति की डैश का विकास करना। तो हाँ, आंसर इज सी, व्यक्तित्व का विकास करना। ओके, नेक्स्ट, एक विद्यार्थी उसके साथियों के साथ बर्ताव में आक्रमणशील है और यह स्कूल के नियमों के अनुरूप नहीं है, तो इस विद्यार्थी को इस मद की ज़रूरत है। तो किस मद की ज़रूरत है? जी हाँ फ्रेंड्स, भावा भावनात्मक। तो काफ़ी सारे बच्चे आ, ऐसे होते हैं, आ, अब आप उसको चाहे ये मान लीजिए कि घर का एटमॉस्फेयर ऐसा है या उनकी सराउंडिंग ऐसी है जिसकी वजह से वो किसी भी अनजान व्यक्ति से बात करते हैं तो बहुत ही आक्रमणशाली, आक्रमणशील उनका बिहेवियर रहता है उनके साथ। तो उनको किस तरह से समझा सकते हैं? जी हाँ, भावनात्मक रूप से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, एक अध्यापिका विद्यार्थियों को दी गई संख्याओं के समूह में से पूर्ण वर्ग संख्याओं पर गोला करने के लिए कहती है, तो इस क्रिया का उद्देश्य क्या है? ज्ञानात्मक उद्देश्य प्राप्त करना, कौशलात्मक उद्देश्य प्राप्त करना, अनुप्रयोगात्मक या अवबोध, अवबोधात्मक। तो answer is D, that is अवबोधात्मक। तो फ्रेंड्स, इससे क्या वो ऑब्जर्व करना चाह रही हैं कि काफ़ी सारी संख्या एज उन्होंने शायद पढ़ा रखा है पहले से, तो वो ये जानना चाह रही हैं कि अब बच्चा पूर्ण वर्ग संख्याओं पर गोला कर सकता है या नहीं। तो देखिए, ज्ञानात्मक कौशल हुआ कि बच्चे को ये पता है कि पूर्ण संख्याएँ क्या होती हैं, ठीक है, अनुप्रयोग यहाँ हुआ नहीं है और कौशल का इसमें कोई कोई भी सीक्वेंस बनता नहीं है। नेक्स्ट लास्ट इज अवबोधात्मक, दैट मीन्स बच्चे को ज्ञान तो है उस चीज़ का और साथ के साथ उसको अंडरस्टैंडिंग भी हो चुकी है अब इस चीज़ की कि पूर्ण वर्ग कौन से हैं, तो वो उनमें क्या लगा सकता है, गोला लगा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा और प्लीज़ अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ये वीडियो आपको रोज़ मिलने वाली है एग्ज़ाम होने तक। चलिए, कौशलात्मक उद्देश्य के विशिष्टीकरण का उदाहरण है। आंसर इज सी, गणितीय आकृतियाँ बना सकेंगे। जी हाँ, आपके स्किल्स किस चीज़ पर वर्क करेंगे कि आप गणना कर सकेंगे, निष्कर्ष निकाल सकेंगे या गणितीय आकृतियाँ बना सकेंगे या डी समस्या का समाधान कर सकेंगे। तो answer is C, that is कौशलात्मक उद्देश्य के, हाँ जी, तो कौशलात्मक उद्देश्य के विशिष्टीकरण का उदाहरण है गणितीय आकृतियाँ बनाना। तो देखिए, कौशलात्मक उद्देश्य का संबंध किससे होता है? संबंध मांसपेशियों के विकास और प्रयोग एवं शारीरिक क्रियाओं के समन्वयन से होता है। और कौशलात्मक उद्देश्य के अंतर्गत बालक किसी कौशल के गत्यात्मक पक्ष को सीखता है। फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बच्चा क्या सीख रहा है, गत्यात्मक पक्ष को सीख रहा है, इसीलिए आंसर क्या है, गणितीय आकृति बनाना।
आंसर होने के लिए तो इसमें गणना करना या निष्कर्ष निकालना या समस्या समाधान हो सकता था, बट हमें मूवेबल जो भी जो भी ऑप्शन है वो मूवेबल होना चाहिए बच्चे के लिए। तो सिर्फ एक ऑप्शन सी ही है जिसमें बच्चा क्या कर रहा है, गत्यात्मक पक्ष को दिखा रहा है अपने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निजी क्षेत्र उद्योग के दो उदाहरण दीजिए। यह प्रश्न डैश उद्देश्य पर आधारित है। तो जैसा भी आपको पहले बताया गया है कि बच्चे को निजी क्षेत्र के बारे में जानकारी दे दी गई है तो वो उसकी हो गई नॉलेज, और अब वो उदाहरण देने की बात चल रही है तो वो हो गया उसका अवबोध। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, किसी प्रशिक्षणार्थी शिक्षक के एक अनुदेशात्मक उद्देश्य दैट इज इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव को इस प्रकार लिखती है, विद्यार्थी खरीफ और रबी की फसलों में अंतर कर सकेंगे। यह उद्देश्य जिस क्षेत्र से आता है वह है संज्ञानात्मक। फ्रेंड्स, आपने बीएड की काफ़ी सारी फाइल्स बनाई होंगी तो उसमें आपने काफ़ी सारी जगह ये लिखा होगा कि आपका जो भी टॉपिक है उसमें फिर लिखते हैं हम कि विद्यार्थी इसके बाद, अब जैसे इसमें खरीफ और रबी की फसलों के बारे में पढ़ाया गया होगा तो इसलिए लिख रखा है कि खरीफ और रबी की फसलों में अंतर कर सकेंगे। हो सकता है आपने होल नंबर्स पर बनाया हो कोई भी आपका लेसन प्लान, तो आपने लिखा होगा कि बच्चे होल नंबर्स को जान सकेंगे या छांट सकेंगे, ऐसा कुछ, ठीक है। तो ऑप्शन इसका क्या हो गया, सी, संज्ञानात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, यदि बालक अपने विज्ञान संबंधी प्रयोगों में अथवा कथनों में स्पष्ट रूप से त्रुटि, त्रुटियों का पता कर लेता है तो बालक द्वारा प्राप्त उद्देश्य कौन सा है? तो आंसर इज ए, कौन सा, ज्ञानात्मक। त्रुटियां प्राप्त करने के लिए क्या होना चाहिए, बच्चे को नॉलेज होनी चाहिए कि एक्चुअल में राइट चीज़ क्या है और रॉन्ग चीज़ क्या है। जब आपको नॉलेज होगी तो आप बता पाएंगे कि आपने कहाँ गलतियाँ की हैं। ओके, तो आंसर इज ए, ज्ञानात्मक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, एक अध्यापक विद्यार्थी को दी गई संख्याओं में से पूर्ण घन संख्या छांटने को कहता है, इस क्रिया द्वारा प्राप्त उद्देश्य, जी हाँ अभी आपने होल नंबर्स में देख लिया इसे, तो अवबोधात्मक हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, यदि समकोण त्रिभुज की दो भुजाएं दी गई हैं तो बालक उस त्रिभुज की तीसरी भुजा की गणना कर सकता है, उपयुक्त प्रदर्शित व्यवहारगत परिवर्तन संबंधित है। तो अब देखिए अवबोध में बच्चे ने क्या किया था कि नई चीज़ों को उसने बता दिया था कि ऐसे ये चीज़ें होंगी, ठीक है। और अब इसमें बच्चे ने वो दो चीज़ें जो दी हुई हैं उसके बारे में किसी ने नहीं पूछा है, तीसरी चीज़ के बारे में पूछा है, तो बच्चे ने क्या किया है, अपने एप्लीकेशन स्किल का यूज़ किया है, ठीक है। तो आंसर इज बी. नेक्स्ट आगे चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी, अवबोधात्मक उद्देश्य दैट मीन्स अंडरस्टैंडिंग ऑब्जेक्टिव के विशिष्टीकरण का उदाहरण है। तो आंसर पहले देख लेते हैं, ऑप्शन ए वर्गीकरण कर सकेंगे, बी पहचान कर सकेंगे, सी अंतर कर सकेंगे एंड डी इज उपरोक्त सभी। तो आंसर इज, अब आपको अंडरस्टैंडिंग हो ही गई है किसी भी ऑब्जेक्ट की, तो आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, एक शिक्षक प्रशिक्षणार्थी एक अनुदेशनात्मक उद्देश्य दैट इज़ इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव इस प्रकार लिखती है, विद्यार्थी लोकतंत्र के अर्थ का वर्णन कर पाएंगे, यह उद्देश्य है। तो जी हाँ, बोधन उद्देश्य है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, प्रदत्त शैक्षणिक उद्देश्य प्राप्त उद्देश्य that is taxonomy of education aims और ऑब्जेक्टिव का वर्गीकरण किसने किया है? तो फ्रेंड्स नाम याद रखेंगे कि ये बी एम बी एस ब्लूम्स का है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और 1956 में उन्होंने ये दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, वर्ग खंड में शिक्षा के लिए क्या आवश्यक है? तो वर्गखंड में शिक्षा के लिए उचित पर्यावरण होना चाहिए, छात्रों की जिज्ञासा वृत्ति ज़रूर होनी चाहिए और शिक्षक अपने सब्जेक्ट में पारंगत होना चाहिए। तो option D is right over here. Question number thirty four, तालीम का ज्ञानात्मक सिद्धांत दैट इज कॉग्निटिव थ्योरी का प्रतिपादन किसने किया था? तो फ्रेंड्स आई होप आपने आंसर चूज कर लिया होगा। तो answer is N L Gage. जी हाँ, याद रखिएगा कॉग्निटिव थ्योरी किसने प्रतिपादित की है? एन एल गेज ने, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। Question number thirty five, friends दोबारा याद दिला रही हूँ, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आप इस चीज़ को बिल्कुल मान के चलिए और अभी दो चार वीडियोस और आप देख लेंगे तो आपको इस चीज़ की संतुष्टि हो जाएगी पूरी तरह से कि पेडागॉजी विदाउट प्रैक्टिस नहीं हो सकती है। और प्री वाई क्यूज बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने में। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, निम्न में से कौन सा तालीम शिक्षण का स्तर नहीं है? तो ऑप्शन ए इज असमानता स्तर, बी इज याददाश्त स्तर, सी इज चिंतनशील और डी इज संबंध स्तर। तो आंसर है इसका ए, असमानता स्तर। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, सत्तावादी स्तर पर तालीम है। तो सत्तावादी ऑब्वियसली क्लास टीचिंग में सत्तावादी जो भी होगा वो अध्यापक केंद्रित ही होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अध्यापन का सर्वप्रथम परिणाम है। तो ए विद्यार्थियों के व्यवहार का इच्छित दिशा में बदलाव करना। जी हाँ फ्रेंड्स, आप किसी के व्यक्तित्व को पूरी तरह से नहीं बदल सकते हैं, ठीक है। विद्यार्थियों के चरित्र का विकास, चरित्र सिर्फ एक पर्टिकुलर जगह से नहीं बनता है। सोशल जो बिहेवियर है और जो सोशल अट्रैक्शन है बच्चों का, वो बहुत बहुत बड़ा रोल प्ले करता है इस चीज़ में। और उचित काम में नियुक्त करना ये तो ऑब्वियसली बिल्कुल ही गलत है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, प्रभावी शिक्षण के मानक हैं संयुक्त उत्पादक गतिविधि, भाषा का विकास एवं प्रसंगाधीन, ऑप्शन थ्री चुनौतीपूर्ण गतिविधियां और निर्देशात्मक वार्तालाप। तो आंसर आपने आई होप चूज कर लिया होगा। तो जी हाँ, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट है। तो ऑब्वियसली सारी चीज़ें एक प्रभावी शिक्षक में होनी चाहिए।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, आज का लास्ट। तो आप वीडियो में बता कि लास्ट में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी है, और अगर कहीं कुछ कमी लगती है तो वो भी प्लीज़ ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा ताकि मैं इसमें इम्प्रूव कर पाऊँ। और trust me, without practice pedagogy नहीं होती है। हाँ, आप एक काम ज़रूर कर सकते हैं कि आपने अगर पेडागॉजी के कहीं से नोट्स बना रखे हैं या परचेज़ कर रखे हैं तो आप उनको ज़रूर पढ़िए और उसके बाद प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए। पी वाई क्यूज़ की तो ज़रूर कीजिए, सिर्फ एन वी एस नहीं, क्योंकि आप इस चीज़ को लेके ट्रस्टफुल नहीं हो सकते हैं कि एन वी एस अपने ही पी वाई क्यूज़ में से क्वेश्चन दे देगा। हाँ, उनके बेस्ड ज़रूर होंगे, बट आप इस, इस वाले आपके प्रैक्टिस सेट में के वी एस, एन वी एस और डी ट्रिपल एस बी तीनों के हैं, तो काफ़ी एक हद तक हम ये कह सकते हैं कि क्वेश्चंस जो हैं इसके सराउंडिंग में ही आएंगे और हो सकता है कि इसमें से रिवाइज भी हो जाएं या रिपीट भी हो जाएं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, आज का लास्ट क्वेश्चन, व्यवहार का क्रियात्मक पहलू आता है तो अधिगम के मनोवैज्ञानिक क्षेत्र के अंतर्गत, अधिगम के संज्ञानात्मक क्षेत्र के अंतर्गत, अधिगम के प्रभावशाली क्षेत्र के अंतर्गत और डी नन ऑफ these. तो आंसर क्या है? नन ऑफ these, क्योंकि व्यवहार का क्रियात्मक पहलू किसमें आता है? साइकोमोटर डोमेन के अंतर्गत आता है, जो इसमें नहीं दिया गया है। मनोचालन क्षेत्र का संबंध देख लीजिए, पढ़ लीजिए। मांसपेशियों के विकास और प्रयोग एवं शारीरिक क्रियाओं के समन्वय की योग्यता से है। मनोचालन क्षेत्र से संबंधित शैक्षिक उद्देश्यों का वर्गीकरण सिम्पसन ने 1966 में किया था। सिम्पसन ने अपनी पुस्तक the classification of educational objective psychomotor domain 1960 में लिखा है कि मनोचालन क्षेत्र में उन उद्देश्यों को सम्मिलित किया गया है जो शारीरिक तथा क्रियात्मक या गामक कौशल से संबंधित हैं। फ्रेंड्स, I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड्स तक शेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा। So this is my channel Board Exam Warriors. Friends, channel को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। Thank you so much.